आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे हूँगे, मैंने नाम ऐसे धान तक नहीं होती ही, श्टेडी आईक्यों पर आपका बहुत दोस्वागत है। दोस्तों भारत के इतिहास में कुछ लोग ऐसे हुए हैं जिन्नोंने भारत की दशा और दिशा दोनों बदल दी। तो आज हम बात करेंगे रानी लक्ष्मी बाई की। की सब हार गए। लेकिन अनफॉर्चनेटल दोस्तों बैटल फील्ड में ये वीर गति को प्राप्त हो गई थी, काफी घायल हो गई थी। तो दोस्तों आज हम रानी लक्ष्मी बाई के बारे में जानेंगे, दो पार्ट में लेक्चर आएगा, ये उसका पार्ट वन है, ल फ्लो फ्लो में एनजी का मेंबर बोल दिया था, तो I am really sorry दोस्तों, माफ कर दीशेका, तो चली आगे बढ़ते हैं, सिद्धान तक निहोतरी मेरी फेस्बुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगाप लेच्चर की PDF ले सकते हैं, मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, साथी साथ दोस् है, सारे कोर्सेस पे, नंबर्स पे कॉल करिए, वेबसाइट विजिट करिए और अपनी ड्रीम चॉब निकालिए, अब हम क्या पाइने वाले हैं दोस्तों, सबसे पहले तो इनकी शुरुवाती जीवन को देखेंगे, घुड सवारी, अस्त्र शस्त्र विद्या, बहुत ज लिचरिस में लगेंगे, लेकिन मैं समझी दूँगा कि कॉजिस क्या थे, भया, रानी ओव जासी तो सूत्र धार थी न, उन्हों ने तो इस फर्स वार अफ इंडिपेंडेंस में बढ़ चड़ के हिस्सा लिया था, और वो वार गया था, ब्रिटिशर पे कि उनकी तो हालत डॉमिनेंस इस्टैबलेश हो गया था, और वो जो सौ साल का एक्स्प्लोइटेशन है, पूरी तरीके से चालू हो गया था, अगले सौ साल तक भारत को पूरा निचोड दिया था, 1757 में बैटल अप लेसी के बाद जब रॉबर्ट क्लाइव युद्ध जीत के आया था, त भारती लोगों ने फूलों से स्वागत किया था, तो एक ब्रिटिश लेखक लिखते हैं, कि अगर सबने फूलों की जगाँ पत्थर उठा लियों होते, तो ब्रिटिश है उल्टे पाओ भाग जाते हैं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, यूनिटी की दोस्तों बहुत कमी रही है First War of Independence में ही आपको पता है, भारत, मतलब जो ब्रिटिश ट्रूप्स थे, उनमें भारती सोलजर्स की संख्या कितनी थी? 87%, 87% अगर हर कोई उसी वक्त विद्रो कर देता, तो ये नौबती नहीं आती, तो दोस्तों ये 100 साल का जो बदला है, ऐसा नहीं है कि revolution नहीं हुए, rebellious पेजेंट rebellion हुआ, चुना rebellion, सन्यासी rebellion, बहुत सारे rebellion हुए, लेकिन इन सब को crush किया गया, और जो बदला है, जो चिंगारी हमारे मन में थी ना, उसको जुआला बना दिया, रानी लक्ष्मी बाई, नाना साहिब, तांत्या तोपे, इन सब ने, तो ये सब देखेंगे, struggle द उन सब चीजों पे भी नज़र डालेंगे, दोस्तों, रानी अफ जासी पे, हाली में अभी movie भी आ रही है, बहुत ही जबरदस्त अदाकारा, कंगना रनौत, रानी अफ जासी, मनी कर्णिका का रोल जो है, वो प्ले कर रही है, मनी कर्णिका, बचपन का नाम था, रानी करने हुआ है, तो इन पे एक बहुती फेमस कविता लिखी गई है, चार पंक्ती उनकी लेके आया हूँ, बताना चाहूंगा, सुनाना चाहूंगा, तूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी, चमक कुठी संसत्ता मन में वो तलवार पुरानी थी, पुंदेले हर बोल के मुँ, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मरदानी वत चांसी वाली रानी थी, क्या बात है, तो दोस्तों, अगर रानी लक्ष्मी भाई की बात करें, तो इनका जनम 19 रवेंबर 1835 में हुआ था, दोस्तों, बहुत जगा ये 1828 में आपको लिखा हुआ में लेगा, ले इनके पिता जी का नाम था, मोरपंततामे और इनकी माता जी का नाम था, भागी रती सप्रे, दोस्तों, चार साल की थी ये, जब इनकी माता जी का देहान्त हो गया था, तो पिता जी इनको फिर बिठूर ले आये थे, वाला निसी में जनम हुआ था दोस्तों, बिठूर कान तो तो वहां पे इनका बचपन जो है वह गुजरा. अब दोस्तो क्या है कि बचपन से ही इनको अस्त शाष्त पर होते हैं कि ये वाड़ेशी बनेगी वैसे बता दू कि इनके पिताजी को एक भविश्च करता है आस्ट्रोलोजर ने ये बोला था कि आपकी बेटी रानी भनेगी। तो किस्वत में ही था रानी बनना लेकिन ये रानी कोई आम रानी नहीं थी। ये warrior थी। इनकी कहानी आप सुनेंगे तो आपको भी पता चलेगा कि कितनी जाधा हिम्मत थी। हिम्मत की बात करें दोस्तों तो इनके जो बचपन के दोस्त थे नाना साहिब और तांत्या तोपे नाना साहिब कौन थे दोस्तों बाजी राव टू के बेटे थे ठीक है बाजी राव टू जो पेशवा थे उनके बेटे थे एक्जाइल पेशवा थे और बहुत ही जादा इन जैसा कि मैंने बताया कि बिटिचर की जीत हुई थी, तांत्या तोपे तो रानी लक्ष्मी भाई के साथ ही लड़े थे, उनकी सेना को देख रहे थे वो पूरा अच्छे से, तो नाना साहिब, तांत्या तोपे और मनु, देखिए मनी कर्णिका जो है वो बच्पन में नाम थ था ना, ठीक है लिखा हुआ था, मनी कर्णिका वो रानी लक्ष्मी भाई का बच्पन में नाम था, तो प्यार से उनको सब मनु मनु बुलाते थे, तो ये तीनो बच्पन के बहुत अच्छे दोस्ते, साथ में उठना, बैठना, खेलना, शैतानिया करना, तो ये तीनो चबीली बोला जाता था, दोस्तों, शुरू सही लक्षर दिखाई दे दिये थे, कि ये जो है, रूल करने के लिए ही बनी हुए, क्यूंकि ये इनको पता था, पहली बात तो ये ऐसा नहीं है, कि बहुती ज़्यादा सॉफ्ट कॉर्णर इनका था, नहीं, अगर कोई गलत ह है, तो उसको ये उसी हिसाफ से ट्रीट डरती थी, ठीक है, हर चीज को सिचुएशन के साफ से ये एजजस्ट करती थी, गोड सवारी का बहुत ज़्यादा शौक था दोस्तों, और बहुती ज़्यादा समझ थी कि कौन सा घोड़ा की चीज के लिए फिट बैठेगा, अगर हमको वार पे जाना है, तो कौन-कौन से गोड़े को लेके जाना है, तो ये चीज थी, अब दोस्तों कहानी आगे बढ़ती है, ठीक है, यहाँ पे बहुती छोटी सी उमर में इनकी शादी तैह हो जाती थी, तो मर्नी कर्णिका की जो शादी है, वो जासी के महराजा से तैह होती है, राजा गंगा धर निवलकर, 1850 में उनसे शादी होती है, 14 साल की ही होती है, जब उनके राजा निवलकर से शादी होती है, और उसके एक साल बाद ही दामोदर राओ का जनम होता है, अब दोस्तों ये एक कहानी है, सब कुछ अच्छा चल रहा होता है, कहानी इंदर के बादल छाने वाले हैं मनू की जिंदगी में 1851 में दामदर राओ का जनम होता है ठीक है मनू किया एक बच्चे आया बहुत ही प्यारा बहुत खुश मनू राजा बहुत खुश लेकिन चार महीने बाद ही मृत्ति हो जाती है उसकी ठीक है वो मर जाता है प्रॉब्लम्स तो बच्चे को वो एडॉप्ट कर लेते हैं जिसका नाम होता है आनंद राओ और उसको फिर दामोदर राओ ये उसका नाम रखते हैं ठीक है ओरिजिनल नाम उसका आनंद राओ होता है जो एडॉप्टेट सन होता है मनू का लेकिन फिर उसका दामोदर राओ नाम रखते हैं तो आयो वे चीज आपको क्लियर हो गई, ओरिजिनल जो नाच्रल हेर था, ठीक है, मनी का इंडिका का मतलब राणी अवजासी का, उसकी तुम रित्ती हो गई, तो उन्होंने अपने रिष्टेदार के बच्चे को एडॉप्ट किया था, ये एक चीज, आप इसको साइड में 1856 तक ये रहे थे, ठीक है, और इन्होंने भारत के लिए भी काफी कुछ किया, और भारत के अगेंज्ड भी काफी कुछ किया, दोस्तों, PWD, Railway, Telegraph, Postage Stamp, ये सब लोड डलाउजी लेके आये थे, ठीक है, 1850 के बाद, लेकिन इनकी एक policy थी, Doctrine of Labs, जिसने कवाड़ा करना एक-एक लोगों का शुरूप कर दिया था, इसके तहत क्या बोला गया था, दोस्तों, इसके तहत ये बोला गया था, कि जो princely states हैं, अगर उनके महराजाओं के पास natural hair नहीं है, मतलब, अगर उनका खुद का बेटा नहीं है, किसी को adopt किया है उन्होंने, तो naturally, वो जो पूर सामराज है उनका, वो ब्रिटिशर के पास चला जाएगा, आप कुछ भी नहीं कर सकते, अब यहाँ पे रानी लक्ष्मी बाई के original जो उनका natural hair था, उसकी तो death हो गई थी, ठीक है, उनका खून तो मर चुका था, उन्होंने तो adopt किया था, तो यहाँ पे जासी चला गया, ब British officials की देख रेक में ही हुआ तो, British officials पुरा agree कर गए थे, कि कोई बात नहीं, आप जो है, जासी आप की ही रहेगी, लेकिन बाद में doctrine of labs के तहर, वो ब्रिटिशर के पास चली गए, और फिर रानी और जासी नहीं बोल दिया, कि मैं अपनी जासी नहीं दूँगी, problems और खतरन मुसीबतों के बादल चा गए हैं, लेकिन रानी लक्ष्मी भाई ने हार नहीं मानी, अब तक तो वो एक रानी की तरह व्यवार कर रही थी, अब वो एक warrior के रूप में आने वाली थी, अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, किस तरह से कहानी जो है, सारी कहानियां जो अलग- सतंतरता संग्राम, भारत में जो पहला सतंतरता संग्राम लड़ा गया था, उसका बिगुल बच जाता है, देखते हैं दोस्तों, first war of independence कैसे स्टार्ट हो, कुछ causes के बारे में जानते हैं, दोस्तों आपको पता ही कि 1857 में स्टार्ट हो गया था, मेरेट से स्टार्ट हुआ अब दोस्तों, अगर हम first war of independence की बात करें, वैसे तो बहुती बड़ा topic है, लेकिन अगर उसको summarize करें, तो हम चार causes को मानते हैं, सबसे पहले तो economic cause था, देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि 100 साल में ब्रिटिशर ने तो पूरी तरीके से भारत को निचोड़ दिया था, industrial revolution और आप वो चीज़े उगाईए, जो सही हो, industrial revolution को जो बढ़ावा दे, अनाज मत उगाईए, लेकिन वो चीज़े जैसे नील, इंडिको या नील दरपंड, किसने लिखी है, चलिए comment box में बताइए, ठीक है, एक ऐसी वो मतलब क्या केता है कि साहित था, कि पूरी तरीके से उसन किसानों को बरबाद कर देते थे, लोन्स जो लेते थे किसान, वो नहीं दे पाते थे जमिदारों को, टैक्स बहुत हाई थे, जिसका गुसा फूटा, लेकिन यहाँ पर दोस्तों, फर्स्ट वार उफ इंडिपेंडनेंस में, मिडिल क्लास ने भाग नहीं लिया था, तो आ एनेक्स कर लिया गया था, क्योंकि इनका कोई लीगल एर था ही नहीं, तो क्या कर सकते हैं, दूसरी चीज, पेंशन्स जो मिलती थी, जिनको जिनको मिल रही थी, सब कुछ रिफ्यूस कर दिया था, बहादुर शाह जफर को ये बोल दिया था, कि रेड़ फोर्ट खाली कर और निकल जाओ यहां से, तो ये सारी चीजें भारती बहुत ज़्यादा हर्ट हुए, अम्बैरस्मेंट हुआ, ये हमारी फीलिंग जुड़ी हुए थी, बादरुचा जफर दोस्तों आखरी मोगल एंपरर थे, ठीक है, और उन्हीं को ये लीडर बनाये गया, फस्ट वार जा रहा है ब्रिटिचर, ये क्या बक्वास है, तो ये भी एक बहुत बड़ा कॉस था, लेकिन दोस्तों अगर सबसे इंपॉर्टेंट चीज की बात करें, जिसने इसको आँग दे दी, मतलब इस छोटी से चिंगारी में पेट्रोल डाल के आँग वो क्या कहते हैं कि जवा भारती थे, अब यहाँ पे ब्रिटिचर ने एक नई बंदूक उन्होंने इंट्रड्यूस कराई थी, इन्फिल्ड राइफल्स, जो बंदूकी गोलिया होती थी, उसके आखी एंड में ग्रीस लगी रहती थी, ठीक है, और उस ग्रीस को मूँ से काटना होता था, तो ग्री ग्रीस है, वो मास से बनी हुई है, किसका मास, गाए और सुवर, काउ और पिग्स के उसके मास से, फलेश से बनी हुई है, और उसको मूँ से काटना पड़ता था, अब दोस्तों, ब्राम्हनों के लिए तो बिलकुल अनक्सेप्टेबल है, काउ बिलकुल गाए की हत्या थो बिलकुल इक दम अनक्सेप्टेबल है, और मुस्लिमों के लिए पिग्स, उनका मास बिलकुल अनक्सेप्टेबल है, तो ये इमिजेट कॉस था, मंगल पांडे ने बोल दिया, मैं नहीं करूँगा, वो सोलजर थे, ठीक है, ब्रिटिश आरमी में, उन्हों ने बोल दिया, मैं नहीं करने वाला, 7 अप्रेल, 1857 को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई, और, I mean, sorry, 8 अप्रेल को दी गई थी, 8 अप्रेल, 1857, उसके ठीक एक महिने बाद, और बहुत सारे सोल्जर्स ने रिवोल्ट कर दिया, रिबेलियन मुव्मेंट को जॉइन कर लिया, 85 सोल्जर्स ने अटैक किया, और, रिबेल किया, यहां पे ब्रिटिशर्स के खिलाफ, दिक्कते हुई, उन 85 सोल्जर्स को, 10 साल की सजा सुनाई गई, और, मेरट में ये सब हुआ था, और, मेरट से ही, 1857 की क्रांती का बिगुल, बच गया, अब दोस्तों, अगर, सेंटर्स की बात करे तो 6 बहुत जादा important centers थे, जहां से ये war जो है, वो लड़ा गया, कानपुर, लखनव, बरेली, जहांसी, ग्वालियर और, आरा, लेकिन, एक, एक करके, हर शहर के लिए, एक commander को, नुक्त किया गया, और, एक, एक करके, सब को suppress किया गया, और, इस rebellion को, पूरी तरीके से, first war of independence को दबा दिया कि, दोस्तों, ब्रिटिशर बहुत सालों तक कहते रहे कि, सिपॉय म्यूटिनी है, ठीक है, ये तो soldiers ने revolt कर दिया था, डरते रहे वो, लेकिन, जब बाद में research की लोगों ने, जब historians ने पढ़ा, तब पता चला, ये कोई सिपॉय म्यूटिनी नहीं थी, ये first war of independence था, जो ब्रिटिशर के खिलाब, सामराज के खिलाब, भारतियों ने लड़ा था, ये कोई सिपॉय म्यूटिनी नहीं थी, तो ये अकसर होता है दोस्तों, कि ब्रिटिशर जो उनकी writings है, वो बहुत जादा छुपाने की कोशिश करती है, और कुछ और project करने की कोशिश करती है, तो दोस्तों ऐसा है कि यहाँ पे जहांसी पे भी एक जहांसी के पास भी बहुत अच्छा मौका था, क्योंकि doctrine of labs के तहट जहांसी को annex किया जा चुका था, दूसरी चीज यहाँ पे सीधा रानी लक्ष्मिवाय ने बोल लिया था, कि मैं तो जहांसी दूंगी नही ठीक है, तो यहाँ पे conflict होना लाजमी था, और उसके बाद जहांसी के revolt को suppress करने के लिए बुलाया गया General Hugh Grose, और आर्मी के एडवाईजर रह चुके थे, यह Crimean War में यह लीड कर चुके थे, तो बहुत ही खतरनाक इनसान थे, तो General Hugh Grose को बुलाया गया, उसके बाद, रानी अवजासी वर्सेस Hugh Grose, यह Battlefield में मिलेंगे, और क्या कहानी है, किस तरह से यह लड़ाई जो है, लड़ी गई, और फिर रानी अवजासी ने Battlefield में क्या पराकरम दिखाया, और कैसे वीरगती को प्राप्ती और इस First War of Independence का अंत्वा, वह हम अगले पार्ट में जानेंगे, तो I